हेलो स्टूडेंट्स, मेरा नाम विनीत पांडे, आप देख रहे हैं class 8 maths 2Pi classes. बच्चों इस चैनल पे Class 8 का मैथमेटिक्स का बहुत ही क्वालिटी कंटेंट आपको मिलेगा। लास्ट वीडियो में mensuration चैप्टर में हमने चैप्टर नंबर 11 में हमने क्या कवर किया था बच्चों, क्यूबॉइड का सरफेस एरिया, ठीक है ना। इसके पहले के वीडियोस अगर आपने नहीं देखे, आप हमारे चैनल पे बच्चों विजिट करिए, प्लेलिस्ट में आपको mensuration का प्लेलिस्ट मिल जाएगा। वहां पर पार्ट वाइज हर एक कॉन्सेप्ट को, हर एक Try These को, हर एक एग्जाम्पल को, एक्सरसाइज के हर एक क्वेश्चन को हमने डिटेल में डिस्कस किया। इस वीडियो में डिस्कस करेंगे क्यूब के बारे में, ठीक है बच्चों। अब यहाँ देखिए कुछ एक्टिविटीज दी हुई है, ठीक है ना। तो <clears throat> मैं आपको सीधे इसका कंक्लूजन बताऊंगा, ठीक है ना, इन एक्टिविटीज का, और Try These की इस प्रॉब्लम को यहाँ पे हम सॉल्व करेंगे, ठीक है ना। तो आ जाइए आप मेरे साथ व्हाइट बोर्ड पे, व्हाइट बोर्ड का मतलब है ग्रीन बोर्ड पे आ जाइए बच्चों, ठीक है ना। तो डिस्कस करते हैं क्यूब के बारे में। सो, क्यूब आपका एक थ्री डायमेंशनल फिगर है, यानी क्यूब एक सॉलिड फिगर है। ओके बच्चों, क्यूब का अगर आपको फील लेना है, ठीक है, लास्ट वीडियो में हमने आपको बताया था क्यूबॉइड कैसा होता है। ये देखिए, ये बुक जो है ये क्यूबॉइड शेप की है, ये लेंथ है इसकी, ये ब्रेथ है और ये इसकी हाइट है, ठीक। अब क्यूब में क्या होगा बच्चों, जैसे कि आपको क्यूबॉइड में क्या दिखाई पड़ता था, इसके six faces, one two three four five six faces दिखाई पड़ते थे, ठीक। और ये सिक्स फेसेस क्या होते थे, रेक्टेंगुलर फेसेस होते थे। लेकिन क्यूब में आपको सिक्स फेसेस तो दिखाई पड़ेंगे, लेकिन आपको ये जो फेसेस है ये स्क्वायर शेप के दिखाई पड़ेंगे। कैसे दिखाई पड़ेंगे, ये रेक्टेंगल नहीं दिखाई पड़ेगा आपको, स्क्वायर शेप का दिखाई पड़ेगा। ओके स्टूडेंट्स, सो अगर आपको क्यूब का फील लेना है तो लूडो सब बच्चों ने खेला होगा। लूडो आप खेलते हो तो लूडो की जो डाइस होती है जिसमें one two three four five six dot लगे होते हैं, नंबर लिखे होते हैं, लूडो ऐसा डाई आप थ्रो करते हो ना, जो डाई गिरती है नीचे वही क्यूब है, उसका हर एक फेस कैसा आता है, स्क्वायर शेप का, ठीक है स्टूडेंट्स। तो यहाँ पे आ जाइए, देखिए <clears throat> सबसे पहले हम आपको थोड़ा सा याद दिला दें, क्यूबॉइड जो आप पीछे से पढ़ के आए हो, ठीक है स्टूडेंट्स, ये देखिए जो आप क्यूबॉइड पीछे से पढ़ के आए थे, इस क्यूबॉइड में आपने क्या पढ़ा था, ये देखिए ये इस तरीके से इसका डायग्राम होता था क्यूबॉइड का। और क्यूबॉइड में, अब क्यूबॉइड में क्यों बना रहा हूं ये आपको भी पता चल जाएगा, ये इसकी लेंथ थी, ठीक है ना, और ये इसकी ब्रेथ थी और ये इसकी हाइट थी। इसमें टोटल सिक्स रेक्टेंगुलर फेसेस होते थे। कितने, सिक्स रेक्टेंगुलर फेसेस होते थे। ओके स्टूडेंट्स, लेकिन क्यूब में क्या होगा, यहां पे देखिए जरा, क्यूब मैं आपके सामने ड्रॉ करता हूं। ओके स्टूडेंट्स, सो ये देखिए बच्चों, ये कुछ इस तरीके से क्यूब आपको दिखाई पड़ेगा। अब क्यूब में इसकी हर एक साइड को बच्चों हम लोग सेम बोलते हैं, बोलते क्या है, होती हैं, <laughs> ठीक है ना, तो बोलोगे। अब देखो जरा, इसकी हर एक साइड, साइड या फिर एज इसको हम बोलते हैं। एज क्या होता है, जहां पे दो फेसेस आके मीट करते हैं। लास्ट वीडियो में मैंने आपको बताया था, सुन लीजिए ध्यान से। जैसे ये वाला फेस और ये वाला फेस, ये टॉप वाला फेस और सामने वाला फेस यहाँ पे मीट कर रहा है, तो इसको एज बोलोगे, ठीक। तो ये हो गई आपकी क्या, ये एज हो गई। इसी तरीके से यहाँ पे देखिए ये एज है, ठीक है ना, ये एज है इसकी, इसकी जितनी भी एजेस हैं वो सबकी सब इक्वल होती है। यहाँ पे ये वाली एज एल है, ये बी है और ये क्या है, एच है, ठीक। लेकिन यहाँ पर क्यूब में सारी की सारी एजेस इक्वल होती हैं, यानी कि इसको भी एल बोला जाएगा, यानी कि इसकी लेंथ भी एल है, इसकी ब्रेथ भी क्या है, एल है। ओके स्टूडेंट्स, इसकी लेंथ ब्रेथ हाइट सब सेम होती है, यानी कि all the edges are equal, length भी उतनी है, ब्रेथ भी उतनी है और इसकी हाइट भी उतनी है। हाइट को सपोज हम यहाँ दिखा रहे हैं तो ये लीजिए, इसकी हाइट भी उतनी है। ओके स्टूडेंट्स, ये चीज हो गई। अब सुनो, इसका, इसके कितने फेस हैं, सिक्स फेस है, और सिक्स के सिक्स फेस इसके स्क्वायर शेप के हैं। I repeat, अगर भाई इसके किसी भी फेस को उठा के देखो आप, ठीक है ना, जैसे कि इसी डायग्राम को अगर मैं कॉपी कर लेता हूँ, यहाँ पे देखिए बच्चों, इसको अगर मैं यहाँ पे कॉपी कर लेता हूँ इस तरीके से, ठीक, और इसमें मैं आपको बोल रहा हूँ कि भाई इसका सामने वाला फेस देखो आप, सामने वाला फेस अगर देखोगे तो इन सबको आप हटा दोगे यहाँ से, ठीक, ये देखिए तो ये कैसा दिख रहा है बताओ, ये आपको स्क्वायर शेप का दिख रहा है, स्क्वायर है कि नहीं है, ठीक है ना। तो ये आपका कैसा फेस है, स्क्वायर है, और स्क्वायर का एरिया कितना होता है, ये वाले स्क्वायर का एरिया कितना होता है बताओ, स्क्वायर का एरिया होता है साइड इंटू साइड, यानी कि स्क्वायर का, अभी मैं स्क्वायर का एरिया निकाल रहा हूँ, यानी कि area of one face, area of इसके टोटल सिक्स फेस है ना, ये देखिए सामने, इसके पीछे, टॉप पे, बॉटम में, राइट में, लेफ्ट में, ठीक। तो एरिया ऑफ वन फेस कितना हो जाएगा, क्योंकि इसका जो फेस है, ठीक है, क्यूबॉइड का फेस रेक्टेंगुलर होते थे, इसके फेसेस स्क्वायर है, तो स्क्वायर का एरिया क्या होता है, साइड इंटू साइड। देखो इसके साइड की लेंथ एल है और ये साइड की लेंथ भी कितनी है, एल है, सो एल इंटू एल क्या हो जाएगा यहाँ पे, एल का स्क्वायर। इसी को हम बोलते हैं कि एरिया ऑफ स्क्वायर क्या होता है, साइड का स्क्वायर। साइड की लेंथ कितनी है इसकी, ये देखिए साइड की लेंथ एल है, एल का स्क्वायर, ठीक, यानी कि साइड का स्क्वायर, ठीक है, ये हो गया। अब अगर मैं आपसे बोलूंगी इसका टोटल सरफेस एरिया कितना होगा, किसका, आप मैं क्यूब की बात कर रहा हूं, ठीक है students. So what is the total surface area of cube, cube का टोटल सरफेस एरिया कितना हो जाएगा, तो टोटल सरफेस एरिया का मतलब ये जो लूडो की डाइस होती है उसको आप ले लो और उसको पेंट करो, ब्रश ब्रश से आप पेंट करो, कहां कहां पेंट करोगे उसमें, उसके टोटल सिक्स फेस होंगे, वन टू थ्री फोर फाइव सिक्स, तो टोटल सिक्स फेसेस पे पेंट करोगे और सिक्स के सिक्स फेसेस स्क्वायर शेप के हैं, ठीक है स्टूडेंट्स। यानी कि एक स्क्वायर फेस का एरिया, एक स्क्वायर फेस का एरिया कितना हो जाएगा, एल स्क्वायर। तो टोटल सिक्स स्क्वायर फेसेस हैं, सिक्स स्क्वायर फेसेस का एरिया कितना होगा, इसको एल स्क्वायर को आप सिक्स से मल्टीप्लाई कर दोगे, बस कुछ नहीं करना है, ठीक। तो total surface area of cube कितना हो जाएगा यहां से आपका, ये हो जाएगा सिक्स इंटू, क्योंकि कितने फेसेस हैं, सिक्स हैं, देखो आपको दिख रहा होगा, ठीक है, एक फेस ये इधर, ये वाला, इसके सामने वाला एक, ठीक, एक टॉप में, एक बॉटम में, एक सामने, एक पीछे, टोटल सिक्स फेसेस हो गए। तो six into area of one square face, area of one square face. Okay students, तो यहां से आ जाएगा सिक्स इंटू और area of one square face, one square face का एरिया कितना है, एल स्क्वायर है, तो यहाँ हम क्या रखेंगे, एल स्क्वायर। तो यहां से आ जाएगा आपके पास क्या, total surface area of cube कितना आ जाएगा, six L square. Okay students, तो इस तरीके से, करेक्ट, I think आपको मेरी बात समझ में आ रही होगी, ठीक है। अब सुनो, कभी कभी बच्चों क्या होगा कि क्यूब में भी आपको लेटरल सरफेस एरिया की बात करेगा। लेटरल सरफेस एरिया में हम क्या करते हैं, टॉप को छोड़ देंगे, बॉटम को छोड़ देंगे, ठीक है ना, ओके, और फोर वॉल्स का एरिया ले लेंगे, यानी कि इसका एरिया, इसका एरिया, इसका एरिया, इसका एरिया, ठीक, टोटल वन टू थ्री फोर, top छोड़ दो, बॉटम छोड़ दो। तो अगर लेटरल सरफेस एरिया की बात करेगा क्यूब में, ठीक है, so lateral surface area of cube कितना हो जाएगा, फोर ए स्क्वायर या four L square. A square मैं क्यों बोल रहा हूं, मैं आपको बताऊंगा, रुक जाओ। फोर एल स्क्वायर, क्योंकि आप केवल ये वाला फेस लोगे, ये वाला है ना, टॉप और बॉटम नहीं लोगे, टॉप नहीं लोगे, बॉटम नहीं लोगे, सामने वाली वॉल और पीछे वाली वॉल, हर एक वॉल का एरिया कितना है, एल स्क्वायर, तो टोटल फोर वॉल्स हैं यहाँ पे या फोर फेसेस हैं, so four L square. Lateral surface area कितना हो गया, Four L square. Lateral surface area तब होता है जब हम टोटल सरफेस एरिया में से टॉप और बॉटम को हटा देते हैं, ठीक, ओके, बहुत बढ़िया। अब सुनो बच्चों, किसी किसी बुक में क्या होगा कि स्क्वायर की साइड को एल ना लेके ए लिया जाता है, ठीक। आप अगर कोई दूसरी बुक पढ़ लो आर डी शर्मा वगैरह, तो इसमें साइड को ए ले लिया जाएगा, यानी कि एजेस को ए ले लिया जाएगा, एल की जगह बस ए आ जाएगा, ठीक है ना। ये देखिए कोई फर्क नहीं पड़ता है, इसकी लेंथ ब्रेथ हाइट सबको ए से दिखा देंगे। और इस तरीके से इसका जो एरिया का फॉर्मूला बन जाएगा सिक्स एल स्क्वायर की जगह हो जाएगा सिक्स ए स्क्वायर, ठीक, जहां पर ए क्या है, इसकी साइड है, ठीक है ना। और lateral surface area of cube का फॉर्मूला हो जाएगा four A square. Okay students, बस ये है। NCERT में एल से लिखा है तो मैंने आपको एल से बता दिया। ओके, नाउ एक छोटा सा क्वेश्चन ले लेते हैं जिससे हमारा क्लियर हो जाएगा यहाँ पर कॉन्सेप्ट, ठीक है। चलिए एक छोटा सा क्वेश्चन ले लेते हैं यहाँ पर बच्चों, ये लीजिए, ये क्यूब है और क्यूब की एज है टू सेंटीमीटर, कितनी है टू, तो ये टू हो जाएगा, ये भी टू हो जाएगा, ठीक, और इसकी हाइट भी कितनी हो जाएगी टू हो जाएगी, ठीक है ना। तो इसका पूछा उसने टोटल सरफेस एरिया, तो टोटल सरफेस एरिया का फॉर्मूला क्या होता है सिक्स एल स्क्वायर, यानी कि सिक्स और एल क्या होता है यहाँ पर एज होता है, तो एल की वैल्यू कितनी देके रखा हुआ आपको टू सेंटीमीटर, ठीक। तो एल की जगह टू रखेंगे, एल के ऊपर स्क्वायर लगा, टू के ऊपर स्क्वायर लगा देंगे, सिक्स इंटू टू का स्क्वायर, टू का स्क्वायर मतलब टू इंटू टू कितना हो जाएगा फोर, सिक्स फोर का कितना होता है ट्वेंटी फोर। तो इसका lateral sorry total surface area T S से मतलब टोटल सरफेस एरिया कितना आ गया ट्वेंटी फोर सेंटीमीटर स्क्वायर। और इसका लेटरल सरफेस एरिया अगर पूछता है यानी कि एरिया ऑफ फोर वॉल्स, ठीक है ना, तो आप टॉप को नहीं लेते बॉटम को नहीं लेते, तो टोटल फोर स्क्वायर फोर फेसेस का एरिया आ जाता, कितना हो जाता, एक फेस का एरिया कितना एल स्क्वायर, फोर फेसेस का कितना हो जाएगा फोर एल स्क्वायर, तो यहाँ से होगा फोर इंटू और एल की जगह कितना है टू, टू का स्क्वायर, ठीक है ना। सो फोर इंटू टू का स्क्वायर कितना होता है two into two four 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 जा कितना जाएगा सिक्सटीन सेंटीमीटर स्क्वायर, ठीक है स्टूडेंट्स। चलिए अब बढ़ते हैं Try These की प्रॉब्लम पे। Okay now students page number 182, try this. Okay find the surface area cube A, तो ये क्यूब ए, इस क्यूब का नाम इसने क्यूब ए बोला और ये वाले क्यूब का नाम इसने क्यूब बी बोला, ठीक है स्टूडेंट्स। अब देखिए इसने बोला है कि find the surface area of cube A. जब भी वो सरफेस एरिया बोलेगा तो इसका मतलब होता है टोटल सरफेस एरिया। क्या होता है इसका मतलब? इसका मतलब होता है टोटल सरफेस एरिया। बच्चे पूछते हैं कि सर लेटरल कैसे पता चलेगा, लेटरल सरफेस एरिया है टोटल है? तो बच्चों अगर उसने ओनली द सरफेस एरिया लिखा है तो उसका मतलब होता है total surface area and lateral surface area of cube B. Cube B का आपको बोल दिया उसने कि भाई क्यूब बी के लिए लेटरल सरफेस एरिया निकालना है, ठीक है स्टूडेंट्स। ओके चलो ठीक है, यानी कि यहाँ पर निकालना है टोटल सरफेस एरिया और क्यूब बी, ये बी नाम का क्यूब है, इसका हमको निकालना है lateral surface area, total lateral. Okay चलो पहले हम इसका निकालते हैं। तो इसके लिए आपको एक कॉन्सेप्ट क्लियर करना होगा फटाफट, ठीक है। जो बच्चे यूट्यूब पे डायरेक्ट वीडियो देख रहे हैं तो बच्चों देखिए ये क्यूब होता है, ठीक। क्यूब क्या होता है? क्यूब एक सॉलिड फिगर होता है, इसमें टोटल सिक्स स्क्वायर फेसेस होते हैं, ये इस तरीके से, ये देखिए, ठीक। ये सामने के स्क्वायर है, पीछे स्क्वायर है, राइट में स्क्वायर है, लेफ्ट में स्क्वायर है, टॉप पे स्क्वायर है, लेफ्ट बॉटम में स्क्वायर है, ठीक। तो टोटल सिक्स स्क्वायर फेसेस होंगे और इसकी जो एज होती है वो एल होती है, ये देखिए एल, यानी कि लेंथ भी एल, ब्रेथ भी एल और हाइट भी होती है एल, ठीक है स्टूडेंट्स। अब देखो एक फेस का एरिया कितना होगा, एक फेस अगर हम बाहर निकाल के दिखाएं तो ये इसका एक फेस कैसा है, स्क्वायर शेप का है, ठीक है, तो एक फेस का एरिया कितना होगा, स्क्वायर का एरिया क्या होता है, साइड इंटू साइड, यानी कि ये देखिए ये है इसकी साइड एल है ना, लेंथ भी एल है ब्रेथ भी एल है, तो एल इंटू एल करोगे तो एल स्क्वायर एरिया आ जाएगा। तो एक फेस का एरिया कितना है, एल स्क्वायर। तो अगर आप इसका टोटल सरफेस एरिया निकालोगे, टोटल का मतलब इसके टोटल सिक्स फेसेस का एरिया निकालोगे, जैसे लू, लूडो का जो क्यूब वो होता है, क्या नाम है, डाई, लूडो का जो डाई होता है जैसे आपने खेला उसमें टोटल सिक्स फेस होते हैं, one two three four five six, और सिक्स के सिक्स, ये तो क्यूबॉइड है, ये तो क्यूबॉइड है, क्यूब थोड़ी ना है। क्यूब क्या होता है आपका, लूडो का जो डाइस होता है वैसा, है ना, ये क्या क्यूबॉइड है, इसमें रेक्टेंगुलर फेसेस है, ठीक। लेकिन जो लूडो आप खेलते हो उसका जो डाइस होता है वो कैसा, उसके फेसेस कैसे होते हैं, स्क्वायर शेप के, ठीक है स्टूडेंट्स। तो अगर आपको मैं बोलूं कि लूडो के डाइस पे पेंट करो तो एक दो तीन चार पांच, मतलब one two three four five six square faces पे आप पेंट करोगे ना ब्रश लेके ऐसे करके, तो टोटल सरफेस एरिया कितना हो जाएगा, एक फेस का कितना एल स्क्वायर, तो सिक्स फेस का कितना होगा, सिक्स एल स्क्वायर, यानी कि जो टोटल सरफेस एरिया का फॉर्मूला हो जाएगा वो कितना हो जाएगा, सिक्स इंटू एल स्क्वायर, ठीक है स्टूडेंट्स, सिक्स इंटू एच का स्क्वायर, सिक्स इंटू साइड का स्क्वायर या सिक्स इंटू एल का स्क्वायर, कुछ भी बोल दो, ठीक है। ये हो गया टोटल सरफेस एरिया। और अगर यहीं पर आपसे मैं बोलूं कि लेटरल सरफेस एरिया कितना होता है, L S A, L S A का मतलब lateral surface area. Lateral surface area में क्या किया जाता है मैं आपको बता दूं कि टॉप को छोड़ दोगे और बॉटम को छोड़ दोगे, यानी कि ये वाली, ये वाला, ये वाला फेस, ये वाला फेस, ये वाला, ये वाला, टोटल फोर फेस लेंगे बस, ठीक। तो लेटरल सरफेस एरिया में हम क्या करेंगे, हम क्यूब का टॉप छोड़ देंगे और बॉटम छोड़ देंगे, ठीक है ना। और बाकी ये फोर वॉल्स है, जैसे आप एक कमरे में खड़े हो, ठीक है ना, मान लो कमरे की लेंथ ब्रेथ हाइट सब सेम है, लेंथ ब्रेथ हाइट सब सेम है, तो वो क्यूब बन जाएगा। अब उसमें क्या करो, आप फ्लोर को छोड़ दो और सीलिंग को छोड़ दो, तो जो फोर वॉल्स आएंगी, फोर की फोर वॉल्स स्क्वायर शेप की होंगी, तो फोर स्क्वायर का फॉर्मूला कितना हो जाएगा, फोर फोर स्क्वायर का एरिया कितना हो जाएगा, एक स्क्वायर का एरिया एल स्क्वायर, तो फोर स्क्वायर का area four into L square, ठीक। तो टोटल सरफेस एरिया में कुछ नहीं करना है हमको, जितने भी स्क्वायर दिखाई पड़ रहे हैं सिक्स, ठीक है ना, तो एक स्क्वायर का एरिया एल स्क्वायर, सिक्स से मल्टीप्लाई करेंगे six L square. Total surface area में आपको टोटल फोर स्क्वायर दिखाई पड़ेंगे, वन टू थ्री फोर, छत को और बेस को छोड़ देना है, यानी कि सीलिंग को और फ्लोर को छोड़ देना है, तो कितना आ जाएगा टोटल फोर स्क्वायर, यानी कि फोर इंटू एल स्क्वायर। तो इस तरीके से थोड़ा सा फॉर्मूला मैंने आपको रिवाइज करा दिया। अब यहाँ पर आ जाइए बच्चों, यहाँ पर देखिए, यहाँ फर्स्ट वाले फिगर में हमको निकालना था टोटल सरफेस एरिया, तो फॉर्मूला हम क्या यूज करेंगे, सिक्स इंटू एल स्क्वायर, ठीक। सो सिक्स इंटू, अब एल की जगह क्या रखोगे, एल कितना है, टेन है भाई, यही तो एल है ना, एच होती है इसकी, यही एल होती। एच क्या होता है, जहां पे दो फेसेस आके मीट करते हैं, ठीक है ना, जिनको नहीं पता है सुन लें ध्यान से। एच क्या होती है, जहां पे दो फेस मीट करते हैं, ये वाला फेस, ये वाला फेस यहाँ मीट कर रहा है तो उसको एच बोलेंगे, ठीक। एल एच होता है, कुछ लोग साइड भी, साइड भी बोलते हैं इसको, ठीक। तो एल की वैल्यू कितनी है यहाँ, टेन है, तो एल की जगह आप क्या रखोगे, टेन सेंटीमीटर, ठीक है स्टूडेंट्स, रख दीजिए। एल की जगह आपने क्या रखा, टेन, और एल के ऊपर स्क्वायर लगाए तो स्क्वायर लगा देंगे, ठीक। सो सिक्स इंटू, अब देखो टेन का स्क्वायर कितना होता है, हंड्रेड, ठीक है स्टूडेंट्स, और सिक्स इंटू हंड्रेड कितना हो जाएगा, सिक्स हंड्रेड, और यूनिट क्या आ जाएगा, एरिया निकाल रहे हो इसलिए सेंटीमीटर स्क्वायर। तो फर्स्ट वाले का जो टोटल सरफेस एरिया या सरफेस एरिया वो कितना आ गया, सिक्स हंड्रेड सेंटीमीटर स्क्वायर, ठीक है स्टूडेंट्स। अब यहाँ से देखिए पार्ट बी में, सो ये पार्ट ए सॉल्व किया मैंने, अब पार्ट बी के लिए देखिए। सो पार्ट बी में बच्चों आपको क्या निकालना है, लेटरल सरफेस एरिया, और L S A lateral surface area का फॉर्मूला मैंने आपको बता दिया है, क्या होता है आपका फोर एल स्क्वायर, यानी कि फोर इंटू एच का स्क्वायर, यानी कि फोर इंटू साइड का स्क्वायर। सो फोर इंटू, अब यहाँ पर एल की वैल्यू कितनी है, एट सेंटीमीटर दिख रहा है आपको, कुछ नहीं करना है यहाँ पर, एल की जगह क्या रखोगे एट, तो एट का स्क्वायर। अब यहाँ से आएगा देखो फोर तो ऐसे रहेगा, एट का स्क्वायर, एट टू द सिक्सटीन मत कर देना, एट स्क्वायर मतलब होता है एट को एट से मल्टीप्लाई करना है, ठीक है, यानी कि एट एट द sixty four, so four into eight eight the कितना हो गया sixty four. Now four into sixty four कितना हो जाएगा बच्चों, यहाँ से फोर फोर जा होता है सिक्सटीन, वन जाएगा यहाँ पर, four six twenty four plus one twenty five, two hundred fifty six centimetre square is the lateral surface area of the cube B. Okay students, note कर लीजिए।